ज़रूरी नहीं है कि शिक्षित व्यक्ति ही सही निर्णय ले। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Dr. Monika Kalia और आज मैं आपको एक कहानी सुनाने जा रही हूं, तो ध्यान से सुनिएगा। एक आदमी था, वो सड़क के किनारे अपनी एक छोटी सी दुकान करता था। उसमें वो अपने चाय समोसे बेचता था और अपने जीवन यापन करता था। वह अनपढ़ था, इस कारण ना तो वह अखबार पढ़ पाता था और ना ही उसे रेडियो और टेलीविज़न में कोई रुचि थी। वह तो बस केवल अपने घर से दुकान आता और दुकान से वापस घर चला जाता था। यही उसकी दिनचर्या थी, जो नॉर्मल दिनचर्या थी उसकी यही थी। उसका एक बेटा भी था, वो कॉलेज में पढ़ाई कर रहा था। तो कॉलेज में पढ़ाई करने के बाद उसके बेटे ने अपने पिताजी को कहा कि मैं भी आपके साथ आपकी दुकान में काम करना चाहता हूँ, हम दोनों साथ में काम करेंगे और अपनी दुकान को और अच्छा करेंगे। तो उसके पिता ने कहा ठीक है बेटा, तुम भी साथ में काम कर लो। इस तरह से वो दोनों साथ में मिलजुल कर काम करने लगे। एक दिन वो बेटा कुछ उदास सा बैठा हुआ था, तो उसके पिता ने उससे पूछा कि बेटा तुम उदास क्यों हो? तो वो बोला कि पिताजी, मैंने ये खबर सुनी है कि आर्थिक मंदी आने वाली है। तो उसके पिता ने कहा कि ये क्या बोल रहे हो बेटा? बोला हाँ पिताजी, जल्द ही इस आर्थिक मंदी का असर हमारे देश पर भी होने वाला है और अगर देश पर उसका असर हुआ तो हमारे व्यवसाय पर भी उसका असर होगा, हमें कुछ ना कुछ ज़रूर करना चाहिए। तो वो पिता जो है पूरी रात सोचता रहा। उसने अगले दिन से क्या किया कि अपनी दुकान पे सामान की खरीद फरोख्त जो है, सामान जो लाता था वो वो कम लाना शुरू कर दिया। उससे क्या हुआ कि उसकी दुकान पर जो है लोगों की आवाजाही कम होने लगी, लोग कम आने लगे उसकी दुकान पर। धीरे धीरे उसका धंधा बहुत ही मंद मंद पड़ गया। पिता ने अपने बेटे से कहा कि बेटा, तुम जिस मंदी की बात कर रहे थे मुझे लगता है वो आ चुकी है और उसके कारण हमारा व्यवसाय भी ख़त्म हो चुका था। तो उस बाप बेटे ने जो आपसी जो उन्होंने एक दूसरे के सोच के मुताबिक जो है भविष्यवाणी की, उसके मुताबिक ही वो चले। उसको ठीक करने की उन्होंने कोई कोशिश नहीं की, उसके साथ ही वो उसके बहाव में बह गए और अपने धंधे को चौपट कर लिया। तो इस स्टोरी से हमें क्या सीख मिलती है कि हम अपनी सोच के मुताबिक खुद को आत्मसंतुष्ट करने वाली भविष्यवाणियाँ करते रहते हैं। जो हमें संतुष्टि दे रही है बात, वैसी ही भविष्यवाणी हम करते रहते हैं। कई बार इंसान जो है ज़्यादा बुद्धिमान होने के बावजूद भी गलत फैसले कर सकता है। ज़रूरी नहीं है कि जो बहुत बुद्धिमान है उसका फैसला सही ही होगा। हमेशा अपने सलाहकार जो हैं सावधानी से चुनिए। जिस प्रकार उस पिता ने अपना सलाहकार वो बेटा चुना और अपने व्यवसाय को ठप कर लिया, तो वैसा नहीं होना चाहिए। सलाहकार जो हैं वो सावधानी से चुनिए और सलाह लेने के बाद उस पर अमल जो है अपने दिमाग के अनुरूप ही करिए।
तो अगर इंसान में पांच खूबियां हों तो वह बिना स्कूली शिक्षा के भी कामयाब हो सकता है। कौन सी है वो पांच खूबियां? सबसे पहले है करेक्टर, आपका स्वभाव। दूसरा है कमिटमेंट, आपकी वचनबद्धता। तीसरी है कन्विक्शन, आपका दृढ़ विश्वास। चौथा है कर्टसी, शिष्टाचार। और पांचवा है करेज। तो इन सभी को अपनाइए और खुश रहिए। धन्यवाद।